राजस्तान सरकार का चोथा बजट बुद्वार को मुख़्ी मंत्री वसुद्रा राजे ने विदान सबा में पेश किया अगला बजट चुनावी वर्ष में होने के कारण मेवार की जनता को इस बजट से काफी उमीदे रही होगी मेवार की सियासत में जिस पकार राजस्तान की सियासत में मेवार की भागिदारी रहती है तो यहां एक राजनितिक परिदेश में यहां एक मानिता है कि जो मेवार को जीतेगा वही राजस्तान के संटा में राज करेगा कल के पेश बजट में उदएपुर के शेर के युँआओं की क्या रहा है इसके लिए उदेपू टूटे लाया है कि स्पेशल कायकरम राजिका बजट युवाओं के नजरी में हम इसी कायकरम के अंतरकर शेर के युवाओं से उनकी राया चानेंगे कि उनके इस बजट में उनकी क्या राया है क्या उनके सुझाव है बई आपका नाम बताएं आपका से एसे लोग है अब एवरिजे कुछ इंटेलीजेंट रिल्येंट है वह सलेक्ट हो जाते और जो अब एवरेजे वह सलेक्ट नहीं हो पाते देनों उनको डोनेशन देखे में एडमिशn लेना पड़ता वो डोनेशन बहुत ज्यादा कोस्ली पड़ता है हर हर हैं और मैं यह बताना चाहूंगा कि अपने यहां के युवा जो किर्केट परगेरा खेलना पसंद करते हैं खेल गाओं में यहां पर फेसिलिटी दे रही है उनको पर उनमें ग्रामिन सेत्र के जो शात्र है उनको इतना मोका नहीं मिल पाता है वो आगे बढ़के नहीं खेल दी जाए वो अपने आगे बढ़के काई खेलना जाएतना चाहे तो उनको फेर अकेडमी इनकी प्रुविदा उपलप्त की जाए तो इन युवाओं का ये सुजाव था कि उदेपूर में जो खेल मिदान है उसको नियंतर शिक्र गती से विकास किया जाए अगली कड़ी मे हमाई साथ में युवा है रितिका शुर्मा ग्रामिन ग्रिवा शेत्र में अलग से एस्पी होना चीए ताकि जितने भी अपराद हो रहा है उन पर अंकुष लगे उदेपूर जिस तरह से नियंतर त्रिव गती से बढ़ रहा है उसको देखते हुए उदेपूर गिरवा मे एक अलग स्पी के वना बहुत आवश्यक है यही इस युवा की मांगती अगली कड़ी में आप बता है आपका नाम पता है प्रियंका वैसनों युवाइटी को उदेपूर प्रादिकरण में प्रमोड किया जाए जिससे की उदेपूर का विकास अच्छी तरह किसो हो सके ज प्रमोड किया जाए अगली कड़ी में युवा बताएंगे मेरा नाम समीर सिंग चौहान है और मैं जो सड़कों की हालत है राजसान मेवार में वह बताना चाहता हूं कि सड़कों की हालत बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है यहां पर हाइवे जह हैं उन्पे चिता टोल्ट आल जाता है उस जाफ सांकि स्राव मेरा गया था कि चैनल चाहरे नहीं तो टोल्ट आप ने इसमें ॸैणता को स्ड़ह नहीं दी जाती है लेए उस्विगाय वाड़ी में बताए अगली कड़ी में जो इसकुन में जो वहां चलते वेन और यह तो उसमें सूरक्सा कोई तो वही सरकार उसको थोड़ा ध्यान दे स्कुल में उधिपूर के नीजी विद्यालों में जिस पका से बाल वही निया चल रही है उसमें पुक्ता सुरक्षा के इंतजाम हो यह हमारे युगाओं की मांगे अगली कड़ी में आप अपना नाम होता है मेरा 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 टॉप है होस्पिटल के उपर जैसे कि होस्पिटल के अंदर कुछ लोग होते जो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो वो अपना इलाज नहीं करा पाते हैं और कुछ होते हैं अपने यहां पर मतलब इतनी सारी फैसलिटीज भी नहीं है उसके रही वज़े से हमको एंदा बाद जना के अंदर नहीं है जिसके कारण संभा के काफी गरीब आधिवासियों को भी महेंगे इलाज के लिए नीजी अस्पिताल है या इमदाबाद का रूख करना पड़ता है जिसके ताथ इस युगा की मांग है कि यहां पर किड़नी बत्यारोपन के अंदर की स्थापना की जाए अगली गड़ू आपका नाम बता है राहूल सिंग चुंडावर्त मैं यह बताना चाहिए है पर इसको साफ करना चाहिए सच बारत अभ्यान की तरथ जो बारत सरकार ने योजनाय चलिया रखी है उनको मूर्त रूप से लागू की जाए यही इस युगा की मांगे अगली गड़ी में आप बताए मेरा नाम परशांत विगे जैसा कि आप जानरे की सरकार ने चोथा अपना बजट पास किया है उसके तहत मैं यह बताना चाहता हूँ कि आप मेवाड की अपन बात कर रहे तो हमारी शेहर को ले सकते हैं यहाँ पर सुरक्सा की वैस्ता देखे तो यहाँ पर जो पुलिस प् कर रहा है कोई हेल्पेंट पेंट के नहीं आ रहा है सब के मतलब पुलिस अंदेखा कर रही है इन बातों को तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि थोड़ी सुरक्सा बड़ी जावे पुलिस प्रसंसन की ठेंक्यू शहर में कानून युवरस्ता को पुक्ता से लागू किया जाए यही इन युगाओं की मांग है टोल नाके को लेकर जो जन्ता में असंतोष है उसी को लेकर हमाई साथ में जुड़े हैं नाकेज जी इनसे हम बुचेंगे कि इनका क्या सुजाव है सर मेरा सुजाव है कि जो गवर्मेंट जब भी कोई विकल निकलता है उसके साथ में रोटेक्स भी लिया जाता है और उसके बाद आत्मी को मतलब पूरी जिंद की टोल टेक्स भी भरायाता है तो मेरा सुजाब है यह तो उत्ती वी तो समिखनार था उप्रणाली इना चाहिए लुख ख़गा कि उद्यपूर में बहुत जादा यातायात बढ़ चुका है और अब इत्ती यातायात बढ़ चुका है कि विल्कुल भी जगे नहीं रही है गाड़ियों के निकलने के लिए ति मेरा ही उस तुजाव है कि सरकार को ओवर प्रीज और फ्लाइवर जो है उसका निर्मान शिक्र से शेक्र करना चाहिए उद्यपूर में और यह यातायात की प्रोब्लों जाए वो सौल होनी चीए और जो काग्जों में ही बनावा है अभी तक ओवर प्रीज अप्लाइवर उसको जल्दी से जल्द जमीन पर बनाना चीए राज्तान सरकार के आम बजट को लेकर यह हमारा काईकरम था राजजगा बजट यहां के नजरिये में हमने देखा यहां ने अपने नजरिये से अलग अलग प्रकार के सुजाव और अपने राय व्यक्त किये चाहे उद्यपूर के विस्तार को देखते हुए UIT को उद्यपूर विकास प्रादिकरन के रूप में प्रमोड क उसको भी पूर्णुरूप से शिक्रे से शिक्रे बनाये जाए। लगाये ताकि उदेपूर भी राज के अन्य अग्रणी शेत्रों के साथ ही विकास में अपना रोल अदा कर सके साथ ही राजस्तान देश के अन्य अग्रणी परदेशों में उनका देत्तोत कर देश के विकास में अपनी महत्पुन भुमिका निबास सके उदेपूर यह कायकरम आप सभी को अतिनतर रूचिकर लगाओगा आप सभी के सुजाओ साधरा मन्तिते धन्यवाद